असलाम लेक्टर के स्टार्ट में जो है वो एप्लिकेशन अड यूजर्ज अफिम्टर जो है इसमें हम लोग डिफरेंट जो है एप्लिकेशन ऑफ के बारे में डिसकस करेंगे क्योंकि एक सिंपल सा ओवर्वीव होगा जिसमें हम एक ब्रीफ इंड़क्शन लेंगे अपने इस चैप्टर का कि इसमें कौन-कौन से अप्लिकेशन हैं अप्लिकेशन मींज अडवांटजेज अड यूजर्ज अफिम्टर तो हम इसमें दोनों को कंबाइन नी पढ़ेंगे इसमें मेजर केटेगरीज पूर्ज जैसे कि इसमें आप कह सकते हैं जी आप एक कह सकते हैं कि नमबर वन पे हम इसको बिजनस के अंदर नमबर तू हम इसको एजुकेशन के अंदर बिजनस Education के अंदर आप इसको Finance Banks के अंदर इसको Stock Exchange Markets के अंदर इसी तरह से बहुत सारे Fields है मैं साथ साथ आपको इस सारे Account करवा दूँगा के Finance के साथ Banks के साथ Stock Exchange Markets के अंदर इसको हर जगा पे हम लोग इस्तमाल करते हैं इसके अलावा आप कह सकते हैं कि जो Multiple हमारे टास्क हैं Office के अंदर परफॉर्म करने के लिए जैसे कि उसके अंदर हमारे पास कुछ options आ जाती हैं Document Management System है इसके अलावा मेटिंग्स हैं चाहे वो वीडियो कांफरेंसिंग हो या कोई भी चीज हो इसके अलावा आप कह सकते हैं कि हमारे पास Hospitals के अंदर जो है इसको इसको इस्तमाल की जाता है कि हमारे पास different fields है जहां पर हमके मेटर को इस्तमाल करते हैं अगर हम बात करें बिजनेस के अंदर तो बिजनेस के अंदर होने वाले जितने भी मामलाथ है मीटिंग्स है उसमें जो reports जिनरेट की जाती है customer की bills का customer की sales का record बनाया जाता है आप किस product को बेच रहे हो उस product की details का आपको यह सारा कुछ जो है जब arrange करना है उसके database को arrange करना है तो उसके साथ आप लोग क्या करते हो पर computer को इस्तमाल करते हो अगर हम education की बात करें तो हम अपने जितने भी students के records हैं वो सारे computer के अंदर install करने की कोशिश कर रहे हैं हम वहां पर paperwork को basically replace कर रहे हैं मैं यहां पर एक major point निखूँगा that is the most important point मैं यहां पर उसको star भी दूँगा इस point को भई आप paperwork जो है न paperwork हमारा जो है उसको replace किया गया है paperwork को paperwork replaced by computer technology के भई आप computer की technology के जरीए से अपने paperwork को खतम कर रहे हैं paperwork में errors mistakes का बहुत ज़्यदा chance है कि भई आप जब paper इस्तमाल करोगे तो जाहरे आप लिखने में को गल्ती कर दोगे आप over cutting करोगे आप over write करोगे इसको पढ़ने में जो है वो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है records दर दर हो सकते है disturb हो जाएगी चीज़े तो इसी को अगर हम replace कर दें with the help of computer technology तो उससे फाइदा यह होगा कि अगर आप उस एक report की copies 10 copies 10 system के अगर आप डख देते हो तो अगर एक computer आपका चोरी भी हो जाता है खराब हो जाता है बागी के 9 computers में तो आपके पास वो records मुझूद है उसके electronic records बनाकर emails कर देते हैं हम fax कर देते हैं हम telephoneic records उसके बनाकर रख लेते हैं हम उसकी reports generate कर गे उसको रख लेते हैं और that is the main purpose of the usage of computer actually the computer को जब बनाया गया था तो students उसका एक ही purpose था purpose उसका just यह था कि भई आप just उसके लिए क्या करोगे calculation करोगे क्योंकि computer is a word that is derived from another word that is compute and compute means that calculation it means that we are talking about the calculations we are talking about the manipulation of the digits of the numbers तो हम तो इसको calculations के लिए बनाकर बैठे थे but today अगर आप देखेंगे आज की दोर में nowadays computer को कहाँ पर फी यूज ली किये जा सकता यह सारे fields तो गजिने चुने हैं भाई इसके लावा बहुत बड़ी list है तो हम अपने book के according भी बात करेंगे कि इन fields के अंदर जैसे का finance के अंदर बात करें तो finance को manage करने के लिए sales को manage करने के लिए हमद की अमेंटर को इसतवाल करते हैं अगर हम बैंकिंग सिस्टम की बात करें customer की records हैं उनके credit card numbers हैं उनको check number हैं उन्स चिदों को use करने की लिए उनको manage करने के लिए उनको इसक्वाल करते हैं हम stock exchange market के अंदर के मिटर को इस्तमाल करते हैं जितनी भी तरहां की हमारे पास stock exchange की records हैं हम उनको online कर चुके हैं electronically उनको customers इस्तमाल कर रहे हैं even कि आपको तो stock exchange की जो physical office area है उसकी भी जरूरत नहीं है market की physically जरूरत ही नहीं है आपको आपने तो सब कुछ electronic कर दिया so that's why these are the importance of the computer and these are the usage of computer in many fields हम इन fields के अंदर के मिटर को इस्तमाल कर रहे हैं हम लोग paper को replace कर चुके हैं reports को replace कर चुके हैं with the help of computer technology अगर इसके लाबा हम बात करें document management system की तो that is the most important feature of the computer के भई इसके जरीए से तो आप बहुत कुछ कर चुके हो अपने जितने भी word, excel, powerpoint ये जितनी भी चीज़े हम ready करते हैं computer के जरीए से करते हैं हमने sale का record बनाना है हमने suppose customer की details लिखनी है किसी जगा पर उनके records बनाने है उनके addresses का record बनाना है उनकी salary sheets बनानी है मुझे उनके लिए different tables को formulate करना है मुझे तो that is why मैं तो DMS use करूँगा ना document management system document management system तो आप computer के जरीए से करोगे definitely इसी तरह से meetings करनी है online meetings करनी है video conferencing करनी है, telecasting करनी है ये सारी चीजे with the help of a computer technology ही possible है because आपने electronically data को handle करना है इसी तरह से अगर हम hospital के अंदर बात करें हमारे disease records, हमारे patient की history है, patient की records है वो सारे अगर हम physical shape ने अगर paper की सुरत में लिखते हैं तो mechanically उनको handle करना बहुत tough हो जागा भई एक hospital के अंदर अगर आप government hospital की example ले ले तो उसमें गरीबन एक दिन में हजारों की तदाद में patients आते हैं हजारों की तदाद में cases आते हैं उनको आप कितने को register भरोगे कितने को documents और pages भरोगे उनको लिखने के लिए that's why अगर आप एक computer in solve गर लेते हो अगर आप एक network बना लेते हो वहाँ पर तो चंद computers के अंदर आपका हजारों क्या लाखों प्रोडों millions billions की तदाध में data आप store कर सकते हो that is the combination and usage of computer जिसके उपर मैंने एक शोटा सा overview दिया है कि हम कैसे हर field के अंदर computer को इसके बाद इन्शाला अपना पहले lecture के साथ हम इसको start करेंगे पहले topic के साथ start करेंगे इंशानल next lecture में तब तक के लिए student अपना ख्यार रखें तब तक के लिए खुदा हावावाज